पूर्णिया में लॉकडाउन के अबधी में भी बिजली विभाग की मुस्तेदी देखने के लिए मिली बिजली विभाग के कर्मी आम जनों को दिक्कतों से बचाय रखने के लिए देर रात तक काम करते ने जराए इन दिनों लॉकडाउन में सभी महले के अधिकांस लोग अ और बच्चों की पढ़ाई भी आजकल ओन लाइन हो रही है इसलिए से कंप्यूटर के चलाने के लिए भी बिजली क्याव सकता पर सकती है जाहिर सी बात है कि इस लॉकडाउन में बिजली के अहमियत पहले से अधिक बढ़ गई है ऐसे में सहर की बिजली विष्था को दू है क्योंकि लोग से मेरी बात हुई थी बिजली हुआ की लोगों से तो बीच में बारिस के वज़ा से तिन चार गंड़ दिश्रव रहा जिस कारण से इतनी देड़ हुई है पुरा महिनत की हैं हांडेट परसंट की हैं नहीं करते तो अभी रात में भी दस बुजे ही लोग चला है तो पता चला की यहां का ट्रांसफर्मर जल गिया तो उस टाइम से ही हम लोग कंटीन्यू लगे वे आर्ग रात तक काम चलू है और आज चलो है और चलो करने के लिए भी लोग तक है कि लिख में थोड़ी दिर देर बारिस होने के करण से रहने के बाद भी जो हैं हमारे सारी मिस्त्री का जो है सब्सक्राइब करें बाइब करके अपने लाइन को चलाए हुए है और आगे चलाने का उमीद रखते हैं जो मिस्तरी पर ही लाइन चल रही है क्योंकि जतने भी मिस्तरी का ही योगदान है जो अभी लाइट चल रही है हमारे जो वर्य पतादी कारी है उनका गाइड लाइन्स है उनके गाइड लाइन्स पर हम सारे मिस्तरी रिजन वर्क कर रहे हैं और अपने कारे को अच्छे ढंक से करते वे पुरा कर रहे हैं विजवल में साब तोर पर देखा जा रहा है कि ये लोग किस तरह से पूरी करमटता और सजगता के साथ अपना कार कर रहे हैं लेकिन इनके पास सुरक्षा संसादनों का अभाब ने जरा रहा है ऐसे में विजली विभाग को भी सोचना चाहिए कि इन करमियों को सुरक्षा सं